जी हाँ, ये जिकड़ी भजनों का रंगारंग कार्यक्रम आपके गांव सिरस बैर भरतपुर में आयोजित किया जा रहा है, जिसके संचालन कार्यकर्ता हैं। अच्छा, इनको नाम बागवारे हनुमान जी थोड़ी है साहब, नाम हुए उनको कोई। संचालन कर रहे हैं आदरणीय हमारे चाचा जी दिनेश जी, और इस कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे हैं समस्त पार्टी इस गांव की सरदारी, और ढोलक पर संगति कर रहे हैं बड़े भाई गौरव फौजदार मौलानी जनूथर के निवासी, झीका पर झनकार दे रहे आदरणीय हमारे गुरुजी धर्मवीर जी चाहर ढोलक वादक, और इस Sound का आगाज कर रहे हैं ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग कार्यकर्ता बड़े भाई Pandit Rohtash D J sound service Januthar की तरफ से। और आइएगा आपकी नन्ही सी बालक इंद्रेश गुर्जर की तरफ से एक और धमाका। सबसे पहले यहाँ पर बैठे हुए मेरे पितातुल बुजुर्गन बाग वाले बाबा के चरणों में जो भी बैठी मेरी माता बहनें, आवाज को सुनते हुए मेरे भाई बंधु, चाचा जी आराम से आराम से सब सभी के चरणों में आपकी नन्ही सी बालक इंद्रेश गुर्जर की तरफ से प्यार भरी राम राम साहब नमस्कार जी। ए राम राम तो ले लो, ऐसी का नाराजगी है साहब।
और देखो आज तो मेरा बड़ो भाग्य साहब, आज तो हमारे गुजरन की चाची जी भी आई हैं, बड़ी बड़ी मलूक मलूक भैया बैठी हैं, ये भी मेरा भाग्य है। बड़ी सुंदर बात सजनों, बड़ी सुंदर बात कवि ने लिखी है। पहली बार आपकी इस बस्ती में हम आए हैं, इतना प्यार, इतना सम्मान इस सिरस गांव की सरदारी से हमें मिल रहा है, ये हमारा सौभाग्य है। और ये सब भाव की बातें होती हैं। इतने प्यार से आप हमें यहाँ पर बुलाते हैं। और वो कहा भी है, जिस भावना में भावना, जिस भावना में भावना, वो भावना बेकार है, और जिस भाव से मुझको भजे तो भव से बेड़ा पार है। सारी बातें भाव की होती है। इंसान का जन्म चौरासी लाख योनियों को भोगने के बाद प्राप्त होता है। जब ये इंसान इस गर्भ के अंदर रहता है तो उस प्रभु से, उस परमात्मा से यह विनती करता है कि हे प्रभु, तुम मुझे इस नर्क से बाहर निकालो, मैं बाहर आकर के तुम्हारा गुणगान करूंगा, तुम्हारा चिंतन करूंगा, तुम्हारा मनन करूंगा, तुम्हारा जाप करूंगा, तुम्हारा नाम लूंगा। लेकिन गर्भ के अंदर वादे कर दिए, गर्भ से बाहर आया, सारे वादों को भूल गया, वही मोहमाया में फंस जाता है। लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। इंसान का जन्म मिला है तो कुछ ऐसे कर्म करने चाहिए ताकि दूर दूर तक की सदियां हमें याद रखे। आइएगा सज्जनों, दो लाइनों में इस इंसान के लिए बड़ी सुंदर बात लिखी है। कैसे भैया? कहा क्या? और तेरे सर पे करे जय काल मान जा तू। एक बार साहब मेरा निवेदन है, चाचा जो हमारे फेटान वाले बैठे बड़े बूढ़े आए ने क्या सुस्ती है बिल्कुल खोल दो और इन हाथन ने बांधो मत, तमने त्यारे भैयरन की सौगंध जो हाथन ने बांधे। एक बार प्यार दे जयकारो जरूर लगा दो, बोलिए बाग वाले बाबा की। भैया जी चेतावनी दी और समझाया कैसे?
और तेरे सर पे गरजे काल मान जा तू, और क्या, और मत चले ए मत चले अदा की चाल मान जा तू, ओ मत चले अदा की चाल मान जा तू। अब सुनिएगा, पहली बात के अंदर कौन सी बात लिखी भैया, कैसे कहा क्या? अरे कोठी बंगला बने हुए थारे। भैया सुनिएगा, चाचा जी जब ते आई हो जब ते बंदी ना है रे, कैसे लड़ झगड़ के आए का दोनों जने। भैया जी सुनिएगा, अरे कोठी बंगला बने हुए त्यारे, और फिर भी गाड़ी न्यारी ही चाहिए। क्या बताया? अरे कोठी बंगला बने हुए त्यारे, और फिर फिर भी गाड़ी न्यारी ही चाहिए। और फिर दुनिया भर में बोलो बड़ा तेरा, दुनिया भर में बोलो बड़ा तेरा, बहुत बड़ी सरदारी ही चाहिए। और फिर लंबी गर्दन, क्या, अरे लंबी गर्दन चौड़ी छाती, संग में सुंदर नारी चाहिए। लेकिन कौन सी बात भैया गौरव कैसे हो ये ना रहनी सौ साल मान जा तू, ये ना रहनी सौ साल मान जा तू, और वो मत चले ये मत चले अदा की चाल मान जा तू, मत चले अदा की चाल मान जा तू।
लेकिन सज्जनों, आज का ये इंसान केवल एक चीज के पीछे भाग रहा है, और वो चीज कौन सी है? केवल पैसा। और भैया जी सुनिएगा, कहा कैसे, कहा क्या? अरे कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी। भैया लिखा क्या, सुनिएगा। अरे कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी। भैया बाबा सुन रहे? अच्छा समझ आ रही है खूब, बहुत बढ़िया बात है साहब, सुनते रहो तुम और पर पैसा मत दीजो तुम। भैया कहा क्या? अरे कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी। क्या? और ये किसी किस रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे चाचा जी दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। कहा कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी। और और ये ये पांच सौ रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे सरपंच साहब अजीत सरपंच साहब नावड़ नावड़ निवासी दे रहे हैं। मैं चाहूंगी जोरदार तालियों से सम्मान कीजिएगा चाचा जी का। कहा जवाब दिया कैसे? अरे कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी, और हो ये तो होने डोले माला हमाल। और ये सौ रुपए का सम्मान बच्चू चाचा जी मौलानी निवासी दे रहे, बार बार धन्यवाद। कहा क्या? अरे कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी, हो ये तो होने डोले माला हमाल। और भैया क्या? और यम के दूत पकड़ ले है जामे। भैया गौरव इतने तम ढोलक बजाओ मैं पैसा नहीं लाऊं। सुनिएगा, ये सौ रुपए का सम्मान दीनदयाल शर्मा जी दे रहे हैं और दो सौ रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे बड़े भाई पूरन फौजी जी दे रहे हैं। और भैया नहीं कितकू गए दो बग्गे, अच्छा चाचा है। इसी बीच ये सौ रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे चाचा जी चंपाराम जी धाकर साहब दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। लेकिन कहा क्या, अरे कोड़ी कोड़ी माया जोड़ी और ए ये तो होने डोले माला हमाल, और ये रे यम के दूत पकड़ ले है जामे। क्या, अरे यम के दूत पकड़ ले है जामे, नहीं करेगी तेरी ही दाल। और लिखा भैया जी क्या, सुनिएगा, बताया या अरे यम के दूत पकड़ ले है जामे, नहीं करेगी तेरी ही दाल। अब भैया ने कथा भी स्टार्टिंग करनी है। और ये सौ रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे चाचा जी दे रहे हैं। एक मिनट साहब ने कहा रही हूं, जगह छोड़ो साहब थोड़ी थोड़ी। कहा क्या बताया, अरे यम के दूत पकड़ ले है जामे। एक सौ रुपए का सम्मान कल्लाराम मीणा जी मोखरोली निवासी दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। क्या, अरे यम के दूत पकड़ ले है जामे। और ये सौ रुपए का सम्मान राजा राम जी आदरणीय हमारे ताऊ जी गांगरौली निवासी दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। क्या, अरे यम के दूत पकड़ ले है जामे, नहीं करेगी ही तेरी ही दाल। और ये इक्यावन रुपए का सम्मान आदरणीय बड़े भाई दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद इनके लिए। कहा कैसे, अरे यम के दूत पकड़ ले है जामे, नहीं करेगी ही तेरी ही दाल। और अब इतने में कथा स्टार्टिंग कर आऊं फिर आ रहा हूं। और धर कांटे पे धर कांटे पे तुझको तोले, सीधी कर दे तेरी नाड़। धर कांटे पे तुझको तोले, हो तेरा हाल करे बेहाल मान जा तू। कहा क्या, हो तेरा करे बेहाल मान जा तू, हो मत चले ए मत चले अदा की चाल मान जा तू, मत चले अदा की चाल मान जा तू, मत चले अदा की चाल मान जा तू। हाँ जी सजनों, विचार कीजिएगा और गौर कीजिएगा। आपने महाभारत काफी सुनी, रामायण आपने काफी सुनी, एक बड़ा ही सुंदर इतिहास। मेरा निवेदन है इस कथा को गहराई से सुनिएगा और मेरी जिकड़ी के अंदर ना कोई लटका मिलेगा ना कोई झटका मिलेगा, एकदम शुद्ध कथा। सजनों, आप सभी ने जूनागढ़ राजधानी का नाम जरूर सुना होगा। वही जूनागढ़ राजधानी जहां पर नरसिंह जी ने रामा के लिए भात पहराया था, उसी जूनागढ़ राजधानी के अंदर एक राजा राज किया करते थे। राजा का नाम था चंद्रगुप्त राजा। चंद्रगुप्त राजा बड़ा ही बलशाली राजा था। ध्यान दें, एक दूसरे के कानों में बात ना करें, मंच की तरफ ध्यान लगाएं। चंद्रगुप्त राजा बड़ा ही बलशाली था, लेकिन कहते हैं श्रोताओं, बुढ़ापा एक कड़वा सत्य है जिसे हर किसी इंसान को स्वीकार करना पड़ता है। चंद्रगुप्त राजा को बुढ़ापा आ गया। चंद्रगुप्त राजा के एक बेटा था, उस बेटे का नाम था मदन सेन। आहा सजनों, इधर में चंद्रगुप्त राजा ने अपने बेटे मदन सेन को बुलाया, कह दिया बेटा अब मैं बूढ़ा हो चुका हूं, ये राजपाट चलाना मेरा बस की नहीं है। आहा श्रोताओं, इतनी बात कही, मदन सेन को जूनागढ़ राजधानी का राजा बना दिया। लेकिन एक बात कह दी चंद्रगुप्त ने कि बेटा मदन सेन, मैंने अपनी इस प्रजा को सुख दिया है। चाची जी हलचल मत करो बिल्कुल भी, आराम से बैठ जाओ। भैया जी कह दी कि बेटा मैंने अपनी इस प्रजा को सुख दिया है तो तू भी इस प्रजा को सुख देना, इस प्रजा को कभी कष्ट मत देना। आहा सजनों, मदन सेन राजा बन गया, राज चला रहा है। और ये इक्यावन रुपए का सम्मान बड़े भाई दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। जैसे राज चलाने लगा, कुछ दिनों पश्चात भैया जी चंद्रगुप्त राजा महलों से बाहर जाते, बच्चा बच्चा से पूछ रहे, जन जन से पूछ रहे कि भाई मेरा बेटा मदन सेन कैसा राज्य चला रहा है। बच्चा बच्चा ने जवाब दे दिया कि महाराज आपका बेटा मदन सेन अच्छा राज्य नहीं चला रहा है, वो तो इस प्रजा को कष्ट दे रहा है। इतनी बात सुनी भैया जी मदन सेन के पास आज चंद्रगुप्त राजा आ जाते हैं। मदन सेन को बुलाया और कहा कि ए मदन सेन, तूने मेरी इस प्रजा को कष्ट दिया, तूने मेरी इस प्रजा को दुख दिया, चला जा इस जूनागढ़ राजधानी को छोड़ करके, मैं तेरे लिए बारह वर्ष का देश निकारा देता हूं। बारह वर्ष का देश निकारा दे दिया। मदन सेन ने जब ये बातें सुनी, अपनी रानी चंद्रप्रभा के पास आ गया और भैया जी किस प्रकार से और कहने क्या लगा, सुनिएगा कैसे। सजनों विचार कीजिएगा, अपनी पत्नी रानी चंद्रप्रभा को सारा वृतांत बतला दिया। कहा कि रानी, मेरे पिता ने मेरी खता पर, मेरी गलती पर मुझे बारह वर्ष का देश निकाला दिया है। मैं जा रहा हूं इस जूनागढ़ राजधानी को छोड़ करके, और तू यहाँ पर जो मेरे माता पिता हैं, तुम्हारे सास ससुर हैं, उनकी तू सेवा करना। रानी चंद्रप्रभा ने जब ये बात सुनी, एकदम से दहाड़ मार गई। कहा कि ए राजन, मैं ऐसा कदापि नहीं करूंगी, मेरी बात सुन लीजिए। भैया जी रानी चंद्रप्रभा दहाड़े मार करके रो रही है और मदन सेन से भैया जी क्या कहने लगे, कहा क्या, और देश निकार में करूंगी सेवा, ए कदापि नहीं जाऊंगी, मैं आपके साथ चलूंगी। क्यों? और देश निकार में करूंगी सेवा, और मैं पतिव्रता नारी, और मत करे पिया मोए, मत करे पिया मोए, और तंग चलूंगी प्यारे संग में बल में हजारी।
हाँ साहब, इस मेन गेट पर जो मोटरसाइकिल खड़ी है उनको साइड में कर दें, क्योंकि मंत्री जी की गाड़ी आने वाली है। मेन गेट पर जिन श्रोतागणों की मोटरसाइकिल खड़ी होए उनको इधर उधर कर दें, जिससे मंत्री जी की गाड़ी प्रवेश कर जाए।
सुनिएगा सजनों, रानी चंद्रप्रभा जवाब दे रही है मदन सेन के लिए। कैसे भैया? कहा क्या? होने के करके देखो गौर नरक में, निके करके देखो गौर नरक में, और ठोर मिले नाय मोकू, अरे ठोर मिले नाय मोकू, और ये रे ना चाहिए तेरे, ना चाहिए तेरे महल तुम्हें ले, साच बता रही तो साच बता रही तो। आहा श्रोता बंधु, रानी चंद्रप्रभा ने जब ये बात कही विचार करें, कह दिया कि स्वामी आपके बगैर मैं इन महलों में कदापि नहीं रहूंगी। सजनों, मदन सेन और भैया जी रानी चंद्रप्रभा, देखो सरदारों, एक निवेदन है तुम सभी थे, चाहे वो हमारी कोई माता बहन बैठी हो, चाहे हमारे कोई चाचा बैठे हो, किसी से भी, चाहे वो हमारे कोई भैया हो, मैं कथा को पूछ सकती हूँ कि प्रसंग चल कहां पर रहा है। इसलिए मेरा निवेदन है, ध्यान को मंच की तरफ लगाएं। मदन सेन और रानी चंद्रप्रभा दोनों ने जूनागढ़ राजधानी को छोड़ दिया, बियाबान जंगल में आ गए। लेकिन बताया पैदल पैदल जा रहे दोनों, भैया जी पैदल पैदल जा रहे दोनों, ये तो विकट बनी में आए हैं और थके चकना चूर वहे फिर आपस में बत राये हैं। नार कहे, नार कहे पिया यहीं सुस्ताए ल्यो, नार कहे पिया यहीं सुस्ताए ल्यो, ई बरगद की शीतल छैया, और मैं जोड़ू हाथ पड़ू मैं तिहारे भैया। कह दिया रानी चंद्रप्रभा ने मदन सेन से कि महाराज अब हमें यहीं पर आराम करना चाहिए। और इसी बीच ये पांच सौ रुपए का सम्मान दिनेश धाकड़ जी भोपाल निवासी दे रहे, मैं चाहूंगी जोरदार तालियों से सम्मान। भैया जी आज जैसी ये बात कही किसने? रानी चंद्रप्रभा ने। और ये सौ रुपए का सम्मान आदरणीय बड़े भाई गजेंद्र गुर्जर जी नागर निवासी दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद इनके लिए। भैया देखो रेंज ते बाहर पड़ गए तुम, और आज तो तुम गांव ते बाहर चले जाएंगे जब बियानो पड़ेगा हमने। सौ रुपए आदरणीय बड़े भाई खुशी राम जी गुर्जर नागर निवासी, और सौ रुपए देशराज भाई जी दे रहे हैं, और सौ रुपए परशुराम नागर जी दे रहे हैं। भाई का बार बार धन्यवाद। भैया जी विचार कीजिएगा, रानी चंद्रप्रभा ने कह दिया कि हमें इस बर की शीतल की छाया के नीचे आराम करना चाहिए। ये बातें सुनी, अब सुनिएगा कथा के अंदर एक मोड़ आ रहा है। और भैया जी मदन सेन रानी की बातों को सुनकर के भैया गौरव करने क्या लगा, विचार करें, गौर करें, और बताया कैसे भैया।
सजनों, यहां से कथा मोड़ ले रही है। आराम कर रहे हैं रानी चंद्रप्रभा मदन सेन। अब होता क्या है सुनिएगा कथा के अंदर कैसे। और ले दुसाला हाथ कुंवर ने, ले दुसाला हाथ कुंवर ने, और नीचे दई बिछाई है, ए नीचे दई बिछाई है, और वह बर की शीतल, वह बर की शीतल छाया में फिर नींद दो उनको आई है। ए ओ भैया रे, भैया रे, है। सजनों, मदन सेन रानी चंद्रप्रभा दोनों आराम कर रहे हैं। अब होता क्या है कैसे सुनिएगा। देखो ने दस रुपया ने इतने ले आऊं बाबा बहुत देर तेरे से आ रहे हैं वो पे कोने में। भैया जी कहा क्या कैसे? सोमत में वा चंद्रप्रभा को क्या होने क्या लगा? अरे सोमत में वा चंद्रप्रभा को ये रे दस गो बिसियर कारो है। रानी चंद्रप्रभा के लिए एक सर्प ने डस लिया। इक्यावन इक्यावन रुपए का सम्मान दोनों चाचा जी दे रहे हैं और इक्यावन रुपए का सम्मान हमारे इन चाचा जी ने दिया, बार बार धन्यवाद। लेकिन क्या भैया बाल्टी बारे ओ भैया देख झाड़ों पर रोए एक प्यास ते मर जाने तुम मत कह दीजो, और हो सके भैया तुम निकल जा बिल्कुल, और हो सके तो गांव में ते निकल जा। भैया कहा क्या सोमत में वा चंद्र प्रभा को और ये रे दस गो बिसियर कारो है, ए अरे दस गो बिसियर कारो है। अच्छा तुम भी लाइए, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या अरे दस गो बिसियर कारो है। अब होने क्या लगा? ये रे दई दुहाई, सौ रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे चाचा जी मान सिंह जी गांगरौली निवासी दे रहे, बार बार धन्यवाद। और ये दो सौ रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे ताऊ जी रेवती पटेल नागर जी दे रहे, बार बार धन्यवाद। कहा क्या होने क्या लगा? अरे सोमत में वह चंद्र प्रभा को और ये दस गो बिसियर कारो है, और ये दई दुहाई, अरे दई दुहाई रानी ने कह लखनियों पर के बारो है। दई दुहाई रानी ने कह लखनियों पर के बार। आहा सजनों, इधर में होने क्या लगा? मदन सेन, देखो निवेदन है, बातचीत मत करो सब बिल्कुल भी। इतकू मदन सेन रोवे वो इतकू मैं रोऊंगी, रोए के दिखाऊंगी तम पे। भैया जी होने क्या लगा? मदन सेन अपनी रानी चंद्रप्रभा को लेकर के बियाबान जंगल में आराम करता है और रानी चंद्रप्रभा के लिए एक सर्प ने डस लिया। रानी चंद्रप्रभा को जैसे ही सर्प ने डसा, अब होता क्या है विचार कीजिएगा चाचा जी आराम से। प्राणन प्यारी की चीख सुनी, प्राणन प्यारी की चीख सुनी, मदन सेन फिर जागा है और वह मदन सेन को देख के बिसियर इतबित को फिर भाग्यो है। निकले झाग नार के मुक्ते, निकले झाग नार के मुक्ते, तड़प के मर गई रानी। और तुम आगे सुनो कहानी। रानी चंद्रप्रभा की मृत्यु हो गई और भैया जी अब मदन सेन अपनी रानी चंद्रप्रभा की लाश को गोदी में ले लेता है, विलाप कर रहा है, रोने लगा। भैया कैसे? सजनों सुनिएगा, आखिरकार मदन सेन करता क्या है? अपनी रानी की लाश को गोदी में लेकर के, घनश्याम भैया कैसे कहा क्या? और ले ढकराए राजा, ए रानी मेरी बात सुन, और डकराए राजा और वपन में सोनाया डकराए है।
भैया सुनिएगा, और इसी बीच एक सौ रुपए का सम्मान आदरणीय बड़े भाई जिनका ये Sound चल रहा है, हमारे क्षेत्र की शान है, बड़े भाई Pandit Rohtash D J sound service की तरफ से आशीर्वाद मिला है। और मैं चाहूंगी भाई का जोरदार तालियों से सम्मान कीजिएगा। कहा कैसे होने क्या लगा, डकराई राजा और वन में सोराया डकराई है। और ये इक्यावन रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे चाचा जी दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। अब होता क्या है भैया जी, कैसे ये रे हलाए हलाए के अपनी क्या, अरे हलाए हलाए के अपनी और रानी ये देखे और को मेटेगा कर्मन को लेखे। और भैया जी होने क्या लगा, यो बताओ साहब लूगरान वारी हो, तुम सुन रही है का ईमानदारी तो बताइए, सुन रही है तो न्यो बताओ कथा चल कहाँ रही है? नहीं सुन रही, सुनेंगी धीरे धीरे, मैं बैठाऊंगी समझ में क्या। अरे हलाए हलाए के अपनी और ये रे रानी ये देखे और को मेटेगा कर्मन को लेखे। क्यों क्या होने लगा, नाए मुख ते जाके भैया ए और नाए मुख ते जाके निकले बानी और बीच में धोखा मेरी दे गई है रानी। और भैया होने क्या लगा, सुनिएगा कैसे।
कहा क्या? टकराए राजा बन में स्वरायो टकराई, टकराए राजा बन में स्वरायो टकराई। आहा सरदारों, जैसे ही रोने लगे मदन सेन अपनी रानी की लाश को गोदी में लेकर के, अब भैया जी बार बार अपनी रानी को जगा रहे हैं कि ए रानी खड़ी हो, मुझसे बातें कर, तूने तो कहा था मैं तेरा साथ दूंगी, आज तू ही मुझसे दगा कर गई, मेरे साथ छल कर गई। सजनों, जगा रहे हैं मदन सेन अपनी रानी को, लेकिन रानी की तो मृत्यु हो चुकी है। सुनिएगा होता क्या कथा के अंदर भैया, कैसे कहा क्या? और ले गोदी में लाश हो। एक बात बताओ सब ईमानदारी थे, तुमने त्यार पड़ोसी की सौगंध सही सही बताइयो, कथा समझ आ रही है कि ना आ रही? ऊपर को हाथ खड़े कर दियो बिल्कुल। अच्छा धन्यवाद साहब। सुनिएगा, और मेरी कथा के अंदर ना कोई मैं उपदेश लगा रही हूं, कथा कोई मैं आगे बढ़ा रही हूं। सुनिएगा, मदन सेन और भैया जी रानी को जगा रहे हैं, कैसे कहा? और ले गोदी में लाशी और जिगर ते लगाए लई रानी, ए रानी, और जिगर ते लगाए लई रानी, और गंगा की सी गंगा की सी धार ढर के रहो नैनन ते पानी। लेकिन भैया जी कहा कैसे? बताए दे, अरे बताए दे मोहित नो प्यारी है, अपनी रानी को जगा करके बात कर रहा है वो मदन सेन। बताए दे मोहित नो प्यारी रे, बताए दे मोहित नो प्यारी, तू सेवा करबे सेवा करबे आई कैकली कर दइए ख्वारी। कहा रानी, ए मेरी रानी, तेरे बिना ये सारा संसार सूना है। लेकिन कहा क्या जवाब दिया, पेश नाए होनी ते खाती रे, पेश नाए होनी ते खाती। क्या सुनिएगा, और वह कहा भी है, काल बड़ो ईमान पे, काल बड़ो ईमान पे, बिन आई ना ले, और जो कहीं आ जाए गैल में घर तक जान ना दे। कह रहा है मदन सेन अपनी रानी से, पेश नाए होनी ते खाती रे, पेश नाए होनी ते खाती। और कैसे भैया होने क्या लगा, और लख रानी को, लख रानी को हाल राजा की फटन लगी छाती, लख रानी को हाल राजा की फटन लगी छाती। आहा सजनों, मदन सेन ने विलाप किया, अपनी रानी को जगाया, कहा रानी अपनी आंखें खोल, मुझसे बातें कर। मदन सेन ने एक एक लकड़ी को इकट्ठा कर लिया, लकड़ियों की चिता बना करके तैयार कर ली। जैसे ही चिता बनाई, अपनी रानी चंद्रप्रभा को लेकर के उस चिता के अंदर बैठ गया मदन सेन। केवल उस सजनों उस चिता में अग्नि लगाने की देरी है, बैठा हुआ है। अब होता क्या भैया जी, सुनिएगा।
भैया क्या कर रहा है वो मदन सेन? लहस जन ले लई गोदी में के आप रहो न सोदी में। चिल्ला चिल्ला करके मदन सेन रो रहा है, लाश को गोदी में ले रखा है, चिता के अंदर बैठा हुआ है। लेकिन भैया अब इस ईश्वर की लीला क्या होती है, कहानी में मोड़ क्या आ रहा है, कैसे कहा क्या? चिता में बैठो है जाई, क्या चिता में बैठो है जाई, कोई घूमत घूमत शिव या हो कोई घूमत घूमत शिव पार्वती गए वहां आई, कोई घूमत घूमत शिव, कोई घूमत घूमत शिव। बोले वृंदावन बिहारी लाल की। सजनों, यहाँ पर होता है मेरी कड़ी का समापन और दूसरे राउंड में इसी कथा को हम आगे बढ़ाएंगे। और आप आइएगा, एक बड़ा ही सुंदर गाना आप सभी के समक्ष। विद्वान लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, एक से एक बढ़कर ज्ञानी लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। जब मंदोदरी का स्वयंवर होता है, सुनिएगा सज्जनों, मंदोदरी का जब स्वयंवर होता है, सभी राजा महाराजा उस सभा में विराजमान हैं। मंदोदरी ने ऐलान कर दिया कि भाई मैं शादी उसी राजा से करूंगी जो मेरे कुछ सवालों के जवाब देंगे।
मेरे कुछ प्रश्नों के उत्तर देंगे। आहा सज्जनों, उस सभा के अंदर जो भी राजा बैठे हुए थे सभी ने मना कर दिया कि मंदोदरी तेरे प्रश्नों का हम पर कोई जवाब नहीं है। उसी सभा के अंदर लंकापति रावण बैठा हुआ है। लंकापति रावण ने मंदोदरी से कहा कि ए मंदोदरी, क्या पूछना चाहती है, क्या तेरे सवाल हैं, मुझसे बोल, मैं तुम्हारे सवालों के उत्तर दूंगा, मैं तुम्हारे सवालों के जवाब दूंगा। ये बात कही। प्रेमी श्रोताओं, अब सुनिएगा, मंदोदरी और रावण दोनों में सवाल जवाब हो रहे हैं। एक लाइन रावण की है, एक लाइन मंदोदरी की है। भैया जी गाना सुनिएगा, बड़ा ही सुंदर गाना। कैसे कहा भैया, कैसे जवाब दिया? मंदोदरी रावण से पूछ रही है, रावण सुन मेरा सवाल क्या है, और रावण क्या जवाब दे रहा है। और देखो सरदारों, या गानों मत समझियो तुम बिल्कुल, एक नो मान लीजो हरियाणा की राग नहीं है। भैया क्या सवाल जवाब है, कैसे? और सोच समझ के उत्तर देना और लंकेश्वर बलवान। ए रावण, मेरे सवाल क्या है? अब रावण क्या कह रहा है? सोच समझ के उत्तर देना और लंकेश्वर बलवान, और मत भूल मंदोदर, ए मत भूल मंदोदर, जानू मैं वेद पुराण रे, मत भूल मंदोदर। अब सुनिएगा, मंदोदरी का सवाल क्या था पहली बात के अंदर, कैसे भैया? कहा रावण सुन, अरे कारण मानव आया से र र र र र र हो। भैया क्या सवाल पूछा बताया, किस कारण मानव आया से और क्या कमी बताई है नर में, बिन कंठी आवाज कौन देता जो गूंजे धरती अंबर में, बिन कंठी आवाज कौन देता जो गूंजे धरती अंबर में, को चले पवन से तेज बहुत पहुंचे दुनिया में पले भर में। भैया ये बात कही, रावण हंस गया। मंदोदरी क्या सवाल पूछा तूने कि इस इंसान में कमी क्या है, बिन कंठ की आवाज कौन देता है और इस संसार में सबसे तेज कौन चलता है? सुन, मैं तेरे लिए जवाब देता हूं। कैसे? कहा क्या, ईश्वर का नाम नहीं लेता हो। भैया क्या जवाब दिया कि सुन मंदोदरी, इस इंसान की कमी क्या है, ईश्वर का नाम नहीं लेता और ये कमी बताई है नर में, बिन कंठ घोर बादल करता। सही कह रही हूं साहब, गलत तो ना कह रही? तो कछु हाँ ऊपर करते रहो ना, बोलते बतराते रहो जा तुम मेरा मन लगे। भैया तुम तो बिल्कुल स्विच ऑफ है के बैठ गए। कहा ईश्वर का नाम नहीं लेता और ये कमी बताई है नर में, बिन कंठ घोर बादल करता जो गूंजे धरती अंबर में, मन चले पवन से तेज बहुत पहुंचे दुनिया में पल भर में। भैया सुनिएगा, ये बात कही। अब मंदोदरी अगला सवाल छोड़ रही है। धन्यवाद साहब। अब अगला सवाल क्या है मंदोदरी का, सुनिएगा कैसे भैया।
पूछा मंदोदरी ने, यार करके ख्याल बता दे रावण हो। क्या पूछा? सुनिएगा एक एक शब्द को गहराई से। ऐसे समझ लीजिए गाने में जैसे ग्लूकोज की बोतल चढ़ रही है। भैया जी क्या बताया, विचार कीजिएगा। ए यार करके ख्याल बता दे रावण, और ये वेद कहां से आए हैं? वो दुनिया की रचना करने में किस किस के जोड़ मिलाए हैं? वो दुनिया की रचना करने में किस किस के जोड़ मिलाए हैं? है पेट कहाँ उस दाता का जिसमें सब जीव समाये हैं? रावण ने जब सुना एकदम से हंस गया। मंदोदरी अब भी समझ नहीं आया, सुन मैं बताता हूं तेरे लिए कि ये वेद कहां से आते हैं, किस किस के जोड़ मिलाए हैं, और उस दाता का पेट कहां पर है। कैसे भैया? आदित्य अंगिरा अग्नि वायु में। भैया जी क्या कहा सुनिएगा। आदित्य अंगिरा अग्नि वायु में, और ये चारों वेद समाये हैं। दुनिया की रचना करने में जड़ चेतन जोड़ मिलाए हैं। भैया वो दुनिया की रचना करने में जड़ चेतन जोड़ मिलाए हैं। और मंदोदरी क्या कहा कि उस दाता का पेट कौन सा है? भैया कहा क्या? दुनिया की रचना करने में किस किस के जोड़ मिलाए हैं। और कहा क्या? हो दुनिया की रचना करने में जड़ चेतन जोड़ मिलाए हैं। और पेट क्या है? भूमंडल जिसका पेट बना, जिसमें सब जीव समाये हैं। भैया सुनिएगा अंतिम कड़ी, समय भी मेरा समापन की ओर है, और अंतिम कड़ी में किस प्रकार से मंदोदरी सवाल कर रही है, और भैया गौरव वो सवाल कौन सा है बताया, जवाब दिया। किस शक्ति से संसार चले हो, या पूछ रही है मंदोदरी रावण से, किस शक्ति से संसार चले वो शक्ति क्या कहलाती है, इस नर में जिंदा रहने की बुनियाद कहां से आती है। अब गानों पूरे भैवे कुआर होए, और चाचा जी भैया जी लिखा क्या ढोलक बजा भैया इतना कहा, सुनिएगा कैसे, किस शक्ति से संसार चले वो शक्ति क्या कहलाती है, इस नर में जिंदा रहने की बुनियाद कहां से आती है। और ये इक्यावन इक्यावन रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे दोनों चाचा जी मिलकर के दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। भैया जी कहा क्या, इस नर में जिंदा रहने की बुनियाद कहां से आती है, और भैया क्या है चीज कहा इस दुनिया में ना पीएस काऊ की खाती है। भैया और ये सौ रुपए का सम्मान आदरणीय हमारे चाचा जी पूरन जी नरेपुर निवासी दे रहे हैं, बार बार धन्यवाद। और देखो सरदारों कछु गवैया यूं कहेंगे पीछे ते आए के के भाई देखो गुजरन की छोरी को रुपया दे रहे फलान दे रहे, मैं गुजरन की ना हूं, मैं सब समाज की बेटी हूं, इस बात को आप याद रखना। इक्यावन रुपए का सम्मान आदरणीय सुखराम जी दे रहे, बार बार धन्यवाद। सुनिएगा कहा क्या बताया, किस शक्ति से संसार चले और ए कहा किस शक्ति से संसार चले वो शक्ति क्या कहलाती है? और क्या इस नर में जिंदा रहने की बुनियाद कहां से आती है? है चीज कहा इस दुनिया में ना पेश काऊ की खाती है। अब सजनों तीन लाइन आ रही है, बात अच्छी लगे रुपया बिल्कुल मत दीजो भैया जी, पर तालियों का प्यार जरूर चाहूंगी सुनने के बाद। रावण जवाब दे रहा है भैया जी, कहा क्या? भू शक्ति से संसार चले, कहा क्या? सुनिएगा। अच्छा बिस्कुट डिब्बा मुँह हुआ है, बहुत बहुत धन्यवाद साहब। अच्छा मामा की छोरी हूं, मुँह तो पता ना साहब मेरे मामा कहाँ है। भैया जी कहा क्या? सुनिएगा, जवाब दिया क्या बताया? तीन लाइन है और तीन लाइन में भैया जी कहा क्या बताया? भू शक्ति से संसार चले, वो जीवन चक्र चलाती है। इस नर में जिंदा रहने की बुनियाद ओम से आती है। और बात अच्छी लग जाए, दिल छू जाए तो तालीम को सम्मान जरूर दीजिए सुनने के बाद। क्या हो इस नर में जिंदा रहने की बुनियाद ओम से आती है। लक्ष्मण सिंह होनी के आगे नाय पीएस काऊ की खाती है। राम राम साहब।